नमस्कार दोस्तों आप सभी कमेंट से हल में स्वागत है तो आज संडे और में लेकर आचको हूँ दोस्ते संडे को ने है स्टाइक राक्सवने अब वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप सभी को बता देता हूं कि वीडियो ना आने का कारण ये था क्योंकि देखे दूसरी जगा शिफ्ट करना पड़ा था क्योंकि यहां पर इतने सारे लोग आ जा रहे थे तो उस वजह से पॉसिबल नहीं हो पा रहा था इवन देन मैं हर पर यहां पर अपनी एनलेटिक्स को चेक करता हूं वो भी एक हफता ऐसा आया कि मैं अपनी एनलेटिक्स को भी न सामने लाई चाहें और इस देखें क्योएन तो अभी मैं करूंगा क्योन शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट मैं आप से करना चाहता हूं कि देखिए अब मैं आप से एक सजेशन मांग रहा हूं कि अब इस चैनल को हमें किस रूट पे ले जाना चाहिए इस बारे हो जाओंगा तो personally आपको reply देना शुरू कर दोंगा इतना ही दोस्तों मुझे सबसे पहले करना था सभी से अब चलिए बिना देरी कि यहां पर आज के स्क्राइब को शुरू करते हैं चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरू कर लेना है से कमाल की वीडिय देखिए आपको कोई external app को डाउनलोड करने की जुरूत नहीं है वीडियो कॉलिंग को एक्टिव करने के लिए अगर आपके में जैसे Google Duo है Google Duo अगर आपके में मानलीचे की installed है तब तो वो directly option show कर देगा अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो भी आप जब किसी को call करेंगे तो जब भी external डाउनलोड करने की जुरूत नहीं पड़ेगी आपको इसी में वीडियो कॉल का एक dedicated option देखने को मिल जाएगा चाहे M21 हो चाहे कोई भी फोन हो आपको लगबग सभी फोन में inbuilt dedicated वीडियो कॉलिंग का option देखने को मिलता है next सवाल की तरफ बढ़ते हैं वहाँ पे बट Samsung को क्या कहा जाए कि अभी तक इस पर कोई भी आपर प्रोग्रेस नहीं करी गई और मुझे personally ऐसा नहीं लगता कि आगे आएगा बट कोई भरोसा नहीं है Samsung का वो कभी भी दे सकते हैं दिखे मैंने आपको reason पहले भी बता चुका हूँ अगर एक ही phone में वो सब कुछ द दाल सकते हैं बट फिर भी एक marketing strategy की वजह से उनको यह चीज़ करनी पड़ती है और हम सब को भी इसको face करना पड़ेगा अग्ला सवाल यहां पर अनूप कुमार गौड़ा जी की तरफ से आया है background users limit पर एक वीडियो तो मैंने जब लास्ट क्योंने किया था तो इससे related question को म आपका phone 70-80% सारी problem solve हो जाएंगी तो कल की वीडियो का वेट करिएगा शाम तक आपको वीडियो देखने को मिल जाएगी अगला सवाल यहां पर मानस कुमार माता जी ने पुछा है तो वन यूवाई 4 आने के बाद protect battery वाला feature मिलेगा क्या M21 में अगर नहीं आया तो कौन से आप से बताओ उस feature को use कर सकते हैं देखिए बहुत सारे ऐसे features होते हैं जो list out तो कर दिये जाते हैं जब वन यूवाई 4 रोल आउट हुआ था बट वो features क्या होते हैं combined features होते हैं लाइक डेल लाग के phone में और 5000 के phone में से उसको सब कुछ cover कर लिया जाता है बट ऐसा नहीं होत है क्योंकि अभी तक lower ranges में वन यूवाई का कोई भी ऐसा version नहीं आया है जो जिसमें प्रोटेक्ट बैटरी फीचर हो बट फिर भी एक यहां पर application था कॉम्टेन application उसके बारे मैंने आपको बताया भी था लगबक एक साल हो गया है वह क्या करता है कि आपके फोन में कुछ ऐसे फीचर को unlock कर देता है कि जो यहां पर सैमसंग ने automatically यहां पर off करके रखें तो देखिए वन युवाई जब फोर आएगा तो अगर ऐसा कुछ आता है तो definitely आपको मैं बता दूँगा अगर इंबिज दे देते हैं तो so far so good अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं वह यहां पर आयूश अवस्ति विपल जी ने पुछा है भाई आपकी वन मन्त की अर्निंग कितनी है प्लीस टेल मी ब्रों आम बिगेस तो देखिए अर्निंग के मामले अगर में बात करूं तो TH they got to search कोई the less or उसमें नहीं inn बट फिर भी अर्निंग इतनी हो जाती है कि जैसे मेरे similar is aimed होतें अब और हमतों और जितने मेरे रीचान्ज होते हैं सब्सक्राना करने पर आटोमेटिक इस्क्रीन पर एड्द आने लगते इसके लिए एक solution बताओ, जहां तक मुझे ऐसा लगता है कि आपने जब अपना phone को restart किया या फिर update किया होगा जो भी last बार, तो आपके phone में एक galaxy store जब आप खोलेंगे तो उसमें एक notification आता है, देखें ये practical video नहीं है, मैं सिर्फ आपको बता सकता हूँ, क्योंकि practically मैं नहीं show करूँगा, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, देखें जब आप galaxy store open करते हैं, तो उसमें यहाँ पे एक feature आता है, जब वो पूछता है आपसे कि क्या हम आपको ads दिखाएं या नहीं दिखाएं, तो अगर आपने उसको गलती से भी on कर दिया होगा, तो जितनी बार आप net on क करेंगे आपके phone में ads आएंगे, तो आपको galaxy store में उस feature को on करना होगा, तो हो सकेगा तो next video में इसके related एक video बना के मैं आपको solution इसका बता दूँगा, तो बट कुछ नहीं आपको galaxy store में उस feature को ढूणना है, और simply उसको off कर देना है, आपको settings के marketing information में वो feature देखने को मिल सकती है, बट मैं क्या करता हूँ, यह मैं आपको बताता हूँ, तो देखिए phone को हमेशा अपने सोन, जब भी आप सोने जा रहे हो, तो उससे आदे से गंटे पहले अपने से दूर रख दीजे, लगबग माल लीजे कि आपकी जो distance होनी चाहिए, वो 4-5 meter की होनी चाहिए बैक्ग्राउंड की सभी apps को clear करके अपने phone को idle position में रख देता हूँ, तो उससे होता है, मेरी battery तो कम consumption होई जाता है, इसी के साथ मुझे personal harm भी नहीं होता है, क्योंकि कहा गया है कि phone अगर आप अपने pass रख के सोएंगे, तो उसके radiation से आपके heart पे कुछ बुरा effect पढ़ सकत तो इतना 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 वीडियो में चली है, अम लोग मिलते हैं से कमाल की नेट एक वीडियो में, तब तके लिए नमस्कार